नमस्कार, मैं हूं शिव कुमार चौधरी। आप देख रहे हैं हमारा फेसबुक पेज। आज हम गन्ने से गुड़ बनाने की पूरी प्रक्रिया को लेके आज हम हाजिर हैं। आप तस्वीरों में देख पा रहे हैं जहां पर गन्ने के रस से गुड़ बनाया जा रहा है और इस गुड़ को पकाया जा रहा है और पकाने के बाद इसे देसी भेली बनाई जाएगी, जिसको आप गुड़ के नाम से जानते हैं। यह दुबौलिया विकास खंड के अंतर्गत राम जानकी मार्ग के बैरागल की ये तस्वीरें हैं, जहां पर गन्ने की पेराई हो रही है और गन्ने की पेराई के बाद उसे गुड़ बनाया जा रहा है। यह पहले गांव में, प्रत्येक गांव में यह प्रक्रिया होती थी, लेकिन अब आधुनिक युग होने के चलते यह पूरी तरीके से व्यवस्थाएं ठप हो गई हैं। नहीं तो पहले हर गांव में गन्ने की पेराई का सीजन इस समय चलता था। लोग गन्ने की पेराई करके देसी गुड़ व भेली तथा राब भी बनाने का कार्य करते थे, लेकिन यह परंपरा धीरे धीरे अब अंतिम ओर है। कहीं कहीं पर बड़े बड़े क्रेशर लगाए गए हैं, जहां पर कुछ लोगों द्वारा गन्ने की पेराई की जाती है। वहीं अतिथियों के स्वागत में भी गुड़ दिया जाता था, लेकिन अब यह जमाना आधुनिक की ओर बढ़ गया है और यह बंद हो गया है। यह कहीं कहीं देखने को अब मिलता है, लेकिन गुड़ की सोधी महक ऐसी होती है जो लोगों को अपनी ओर आकर्षित कर लेती है। ये तस्वीरों में आप देख पा रहे हैं कि जहां पर गुड़ की सोधी महक दिखाई दे रही है और इसे एक व्यक्ति द्वारा लगातार इसे चारों तरफ घुमाया जा रहा है, जिससे ये पूरी तरीके से तैयार हो जाए। और तैयार होने के बाद एक होता है चकवा, उसमें इसको रखा जाएगा और रखने के बाद इसे जब ये ठंडा हो जाएगा तो भेली बनाने की प्रक्रिया का शुभारंभ किया जाएगा। तो ये तस्वीरें आप देख पा रहे थे, ये बैरागल की है, जहां पर अभी भी पुराने ज़माने के कोल्हू लगाए गए हैं और कुछ किसान जिनकी गन्ना बुआई के बाद गन्ना बच जाता है और उस गन्ने को लेकर के आते हैं और यहाँ पर गुड़ बनाने का कार्य किया जाता है। यह गुड़ खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है और आप तस्वीरों में आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर यह गुड़ बनाया गया है। यह पूरी प्रक्रिया आप देख पा रहे हैं कि जहाँ पर बड़े बड़े दो दो कड़ाहे रखे गए हैं और इसी कड़ाहे में रस रखा गया है और नीचे से एक व्यक्ति द्वारा आंच दिया जा रहा है। इसी आंच के चलते ये गर्म होता है और गर्म होने के बाद इसमें कई घंटे लगते हैं। घंटे के बाद जो है यह गुड़ बनाया जाता है। आप देखिए यहाँ पर गन्ना की पेराई हुई, यहाँ से रस को निकाला जा रहा है। रस को निकाल करके इस जो बड़े बड़े दो दो कड़ाहे हैं इसमें रखा जाएगा और रखने के बाद यहाँ पर पूरी प्रक्रिया होगी और इसको गर्म किया जाएगा। गर्म करने के बाद यहाँ से फिर ये जो चकवा है इसमें गुड़ को रखा जाएगा और यहाँ पर भेली बनाने का कार्य किया जाएगा। आप देख पा रहे हैं कि जहाँ पर यह जो चकवा है, इसमें भेली बनाने की प्रक्रिया का शुभारंभ हो गया है और यह तेज़ी से किया जा रहा है। इसको लेके गांव में काफ़ी लोगों को रोजगार मिलता था, लेकिन अब ये धीरे धीरे बंद होने के चलते ये रोजगार भी बंद हो गए हैं। लोगों का कहना है कि सुबह व शाम भोजन करने के बाद गुड़ बहुत आवश्यक होता है। तो आगे की ये तस्वीरें आप देखिए कि कैसे गुड़ बनाया जाता है। अब तक आपने देखा कि गुड़ कैसे बनाया जाता है, तो ऐसी गांव की जुड़ी हर खबर को लेके हम आपके बीच में आते रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। बने रहिए हमारे फेसबुक पेज पे। मिलते हैं अगली खबर में।